केवल मन के चाहे से मन चाही होती नहीं किसी की और बिना चले कब कहा हुई है मनजिल पूरी यहां किसी की परवत की चोटी छूने को परवत पर चड़ना पड़ता है और सागर से मोती लाने को गोता खाना ही पड़ता है उद्यम किये बिनातो चीटी भी अपना घर बनाना पाती इच्छा पूरी करने का इच्छा पूरी होती जब उसके साथ जुड़ा हो उद्यम प्राप्त सफलता करने का है मूल मंत्र उद्योग परिश्रम तो वेलकम गाईश तो अगत है आप सभी का आज मठा को देजा मुने शारियन आपके साथ लेके आएंगे एक नई वीडियो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है सफलता कि सफलता को प्राप्त करने के लिए हमें किस चीज का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए जैसा कि अभी आपने पंक्तियों में समझा कि अगर हम अपना मूल मंत्र अपना सबसे अच्छा मंत्र परिश्रम को नहीं बनाते उद्यम को नहीं बनाते तो हमें सफलता नहीं मिल पाती हमारा सबसे एहम जो रोल होता है वो होता है कि हम अपने आपको अपने स्रेणी में अपने एरिया में अपने जो हमारी फील्ड है सबसे टॉप पे कैसे रहें सबसे सफल कैसे बनें तो उसके लिए मैं तो आपसे एक ही बात रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप अपने काम में अपने लाइफ में उद्यम को जोड़िए परिश्रम को जोड़िए बर्क को जोड़िए हार्ड वर्क को जोड़िए स्मार्ड वर्क को जोड़िए आज तक जिन्दगी में वो ही लोग सबसे ज़्यादा सफल हुए हैं जिन्होंने अपने बर्क को सबसे ज़्यादा importance दी है priority पे रखा है सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ को उन्होंने value दी है तो उनका है बर्क, उनका है काम इसके लिए आप चूज कर सकते अपना पसंदीदा बर्क, अपना पसंदीदा काम और अगर आप अपने पसंदीदा काम अभी तक नहीं ढून पाएं तो लगे रहें और तब तक लगे रहें जब तक आपको आपका पसंदीदा काम